Should you invest in RVNL shares? तो क्या ये राइट टाइम है RVNL share को खरीदने के लिए? रेल विकास निगम लिमिटेड, यानी कि ये कंपनी को लगातार अच्छा ऑर्डर मिल रहा है। आप लोग हाल फिलहाल में देख सकते हो 300 करोड़ का और 12 तारीख को 2000 करोड़ का ऑर्डर मिला है। तो क्या ये राइट टाइम है share को बाय करने के लिए? मैं आप लोग को आज बताऊंगा इन डिटेल में क्या RVNL share को अभी खरीदे या थोड़ा वेट करें। तो चलिए चलते हैं और बात करें RVNL की बिजनेस के बारे में, तो ये कंपनी न्यू रेलवे लाइन और मेट्रो लाइन को डेवलप करती है, यानी कि ये नया रेलवे रूट बनाती है। और ये कंपनी मिनी रत्न का अवार्ड मिला हुआ था, जो कि सरकार ने इसे अपग्रेड करके नवरत्न का अवार्ड दिया है। हमारे इंडिया में टोटल 14 नवरत्न कंपनी है, उनमें से एक रेल विकास निगम लिमिटेड है। नवरत्न का मतलब ये कंपनी कभी भी कहीं से 1000 का फंड रेज कर सकती है। तो क्या ये सब देखते हुए रेल विकास निगम लिमिटेड का share हम लोग खरीद लें? कंपनी को अच्छा ऑर्डर भी मिल रहा है, नवरत्न का अवार्ड भी मिल गया, ये सब करके हम लोग share में इन्वेस्ट कर दे? नहीं नहीं नहीं, थोड़ा सब्र करो। मैं एक इंडिकेटर यूज़ करता है जिनका नाम है सुपर ट्रेंड। वो सुपर ट्रेंड इंडिकेटर हमें बता देता है कि कौन सा share कब बाय करे और कब सेल। ये कंपनी का share में सेल का सिग्नल दिखा रही है, यानी कि बाय का सिग्नल नहीं दिखा रही है। तो इसको मैं दिखाना चाह रहा हूँ। चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ अपना कंप्यूटर स्क्रीन में।
सबसे पहले आपको अपने डीमैट अकाउंट में RVNL का चार्ट खोल लेना है। फिर उसके बाद टाइम फ्रेम में जाके आपको डेली टाइम फ्रेम कर लेना है। फिर सिंपली आपको इंडिकेटर में जाके सुपर ट्रेंड सर्च कर लेना है और सुपर ट्रेंड का इंडिकेटर लगा लेना है। फिर सुपर ट्रेंड के अंदर कुछ सेटिंग करना पड़ता है। लेंथ को हटा के आपको 20 कर देना है और फैक्टर को 3 से 2 कर देना है। इससे होगा कि हमें बाय और सेल का सिग्नल बहुत जल्दी मिल जाता है। और आप ये देखो, सुपर ट्रेंड लगाने के बाद यहाँ पर हम लोग को 2 मार्च को बाय करने के लिए कह रहा था सुपर ट्रेंड, और वो तभी एटी रुपीज़ का, वो सॉरी, वो तभी सिक्सटी सेवन रुपीज़ का प्राइस चल रहा था। और तभी जो लोग बाय किए हुए थे तो ये share वन फोर्टी फोर rupees तक गया था, वो भी 8 मई को, यानी कि 30 से 40 दिन में आपको 60% से भी ज़्यादा रिटर्न मिल जाता। तो अब क्या ये share और भागेगा? बिल्कुल नहीं। यहाँ पर देख सकते हैं सुपर ट्रेंड यहाँ सेल करने का सिग्नल दिखाया था टेंथ मई को, और टेंथ मई के बाद लगातार share डाउन गिर रहा है, मतलब कि ये share और गिर सकता है। तो हमें क्या करना है उसे बता देते हैं, पर उससे पहले ये ट्रेंड में कितना दम है, क्या ये सही ट्रेंड है या नहीं, उसे पहले पता करते हैं। तो हम लोग को दूसरा इंडिकेटर लगा लेना है, वहाँ पर सर्च करना है हम लोग को वॉल्यूम, और वॉल्यूम की सेटिंग को डिफ़ॉल्ट ही रहने देना है। आप लोग देख सकते हैं वॉल्यूम लगातार नीचे गिरा है, मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा इसे लोग प्रॉफिट बुक कर रहे हैं और इसे सेल कर रहे हैं। हमें दो कंफर्मेशन मिल गई, एक सुपर ट्रेंड ने सेल करने को कहा और वॉल्यूम भी काफ़ी कम है, तो हम लोग मान सकते हैं दो इंडिकेटर हमें बोल रहा है इसे अभी खरीदने का सही टाइम नहीं है। और हम लोग ट्रिपल कंफर्मेशन करने के लिए और एक इंडिकेटर लगाते हैं जिसका नाम है ए डी एक्स, और आप लोग देख सकते हो ए डी एक्स सिक्सटी टू का था, वो गिर के फिफ्टी हो गया है, यानी कि बुलिश ट्रेंड का पावर धीरे धीरे कम हो रहा है। ये तीन कंफर्मेशन मिलने के बाद मैं तो इसे बाय कभी करने वाला हूँ नहीं, बाकी आपका मन, मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ, आप चाहे तो इसे बाय कर सकते हैं। और हाँ, ये इंडिकेटर देखने के बाद बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि अब ये share को कब बाय करना है, तो मैं बता दूं एक रेंज आपको 80 से 100, अगर इस बीच में share आया तो आप लोग बाय कर लेना, या नहीं तो आपको इसका सपोर्ट 80 रुपीज़ का है, अगर 80 रुपीज़ के पास आए तो आप लोग खरीद लो। और बहुत सारे लोग अभी भी न्यूज़ सुनकर इसे इन्वेस्ट कर रहे हैं, पर मत करो ऐसा गलती। तो मैंने खुद पचास हज़ार के share RVNL के लिए हुए थे जो मैंने अभी सेल कर दिया है। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि ये share अभी बेकार है, पर मैं इसे तब बाय करूँगा जब share का वैल्यू अच्छे प्राइस में मिले हमको, और ये आने वाले समय में एक मल्टीबैगर share हो सकता है लॉन्ग टर्म में। और मैं आने वाले टाइम में आप लोग को सपोर्ट और रेजिस्टेंस कैसे ड्रॉ करते हैं वो मैं सिखा दूंगा। इससे होगा कि आपको पता चल जाएगा कहाँ से प्राइस बढ़ेगा और कहाँ से डाउन होगा, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमा सके।
तो हम लोग इंडिकेटर देख लिए, हम लोग को इंडिकेटर में अभी बाय करने का सिग्नल नहीं मिला है, तो हम लोग अभी वेट करेंगे इसे और प्राइस गिरने देंगे और हम लोग बाय करेंगे एक अंडर वैल्यू प्राइस में, ताकि हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न मिल सके। और रेल विकास निगम का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है, उसके लिए मैं इन डिटेल वीडियो बना दूंगा, आप लोग इस चैनल को फॉलो करते रहना। और हाँ, रेलवे सेक्टर का और एक penny stock है जिसका नाम है IRFC, इसका भी मैं इन डिटेल वीडियो बनाने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में। I hope मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।